अगर आपके बाल भी नहीं बढ़ रहे हैं और बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ते हैं तरह तरह की चीज़ें ट्राई कर लिए हो, बाल बिल्कुल भी झड़ना नहीं बंद हो रहा है तो आज बिल्कुल आप सही जगह पे आए हो, सही वीडियो पे आए हो। आप एक बार इस रेमेडी को फॉलो कर लो, आपके बाल हंड्रेड परसेंट टूटना झड़ना ख़त्म हो जाएँगे। आपके बाल सिल्की स्मूथ शाइनिंग होने वाले हैं और बालों में स्मूथिंग करवाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। पार्लर में तरह तरह की रिबॉन्डिंग वगैरह करवाने की ज़रूरत नहीं है, केमिकल नहीं लगवाना है आपके अपने बालों में और सिल्की स्मूथ हो जाएँगे, वो भी घर के सामान से। बहुत ही आसान सा आसान ये रेमेडी है, तो एक बार ज़रूर बनाइए, अप्लाई करिए। इसके बाद रिजल्ट आपको खुद ही अपनी आँखों के सामने मिल जाएगा देखने को। बहुत ही अच्छी रेमेडी है और बहुत ही अच्छे से वर्क करती है आपके बालों में, तो एक बार ज़रूर से इस रेमेडी को ट्राई करिए। इस रेमेडी को लगाने के बाद ना दो से तीन दिन में आपको फ़र्क देखने को मिल जाएगा, तो बहुत अच्छे से वर्क करती है ये रेमेडी। तो चलिए वीडियो को बनाना करते हैं फटाफट से स्टार्ट। सबसे पहले इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले दो चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये यहाँ पे मैंने ये एलोवेरा जेल लिया है, ये मैंने प्लांट का एलोवेरा जेल अच्छे से वॉश करने के बाद इसका सारा जेल निकाल लिया था और ये अलग कर लिया है। अब यहाँ पे दूसरी चीज़ लेना है, ये है गुड़हल का फूल, यानी कि हिबिस्कस का फ्लावर्स। तो आपको ना अच्छे से इसको भी वॉश कर लेना है और ये मैंने तीन चार दिन का रखा हुआ था तो मैंने ये यूज कर लिया है। और आपके पास अगर ये ना हो तो आप इसका पाउडर भी अवेलेबल है, मार्केट में आता है या ऑनलाइन भी आप मंगवा सकते हो, इसका पाउडर मिल जाता है। और मैंने ये दो से तीन चम्मच के करीब चावल, जो आप चावल घर में बनाते हो, घर में खाते हो चावल, वो चावल आपको यहाँ पे यूज करना है। चावल भी आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है चावल का। तो चावल को मैंने दो से तीन घंटे के लिए पानी में छोड़ दिया था, पहले अच्छे से वॉश करके फिर पानी में छोड़ना है। अब इस सारी चीज़ को, तीनों चीज़ को अच्छे से पीस के, मिक्सी में पीस के पेस्ट बना लिया है। ये देख सकते हो कितना स्मूथ सा पेस्ट बन के रेडी हो चुका है और आपकी आंखों के सामने है, बहुत स्मूथ सा पेस्ट आपको बना लेना है। अभी ये रेमेडी ख़त्म नहीं हुई है, इसमें कुछ चीज़ और हमें ऐड करना है। या तो आप दो से तीन विटामिन ई के कैप्सूल यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अगर आपके बाल ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हैवी हैं तो आप तीन विटामिन ई के कैप्सूल यूज कर सकते हो। यहाँ पे आपके बाल हल्के हैं तो आप एक से दो अपने लेंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पे डाल सकते हो। अगर आप विटामिन ई के कैप्सूल डालना नहीं चाहते हो तो आप यहाँ पे कोकोनट ऑयल या फिर कोई सा ऑयल जो आप ऑयल लगाते हो, आप ऑलिव ऑयल डाल सकते हो, आप कोई सा भी ऑयल यहाँ पे ऐड कर सकते हो। सरसों का तेल भी आप डाल सकते हो, जो अभी आप ऑयल आपको सूट होता है वो ऑयल आप इसमें डाल सकते हो। एक से डेढ़ चम्मच के करीब आप डाल सकते हो। अच्छे से सारी चीज़ को कर लेना है मिक्स। मिक्स करने के बाद ही अपने बालों में अप्लाई करना है। इसको कुछ देर के लिए ये रेमेडी को यहीं पे छोड़ देना है पाँच से दस मिनट के लिए, फिर अपने बालों में अप्लाई करना है। अप्लाई कैसे करना है वो आपको दिखा रही हूँ, ऐसे ही आपको अप्लाई कर लेना है। स्कैल्प से लेके पूरी लेंथ तक अप्लाई करना है इस रेमेडी को। इससे डैंड्रफ भी नहीं होते हैं, आपके बाल जड़ से मजबूत होंगे।
आपके बालों की लंबाई तेज़ी से बढ़ने लग जाती है इस रेमेडी को यूज करने के बाद। तो एक बार ज़रूर इस रेमेडी को यूज करिएगा। अच्छी तरह से अप्लाई करने के बाद ही आपको क्या करना है, आपको कोई माइल्ड शैम्पू कर लेना है अपने बालों में। तो दो घंटे में आपको ना बहुत ही बेस्ट रिजल्ट देखने को मिल जाता है। और आपको पूरी अच्छे तरीके से सूखने नहीं देना है, क्योंकि धोने में ना बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। आप इस पर कोई हेयर कैप वगैरह लगा सकते हो, कुछ भी नहीं है तो आप नॉर्मल पॉलीथीन जो आती है ना सब्जी वाली, वो आप अपने बालों में लपेट के छोड़ सकते हो। इसके बाद दो घंटे बाद शैम्पू कर लेना है। अगर आप शैम्पू नहीं करना चाहते हो तो आप नॉर्मल पानी से वॉश कर सकते हो। अगले मॉर्निंग में, नेक्स्ट मॉर्निंग आपको शैम्पू कर लेना है। तो इस रेमेडी को एक बार ज़रूर बना के देखिए, आपको खुद ही रिजल्ट पता चल जाएगा, खुद ही आपको समझ में आ जाएगा कैसी रेमेडी है। और आपका ना टूटना झड़ना, बालों का जो टूटना झड़ना होता है वो हंड्रेड परसेंट कम होने वाला है। तो एक बार ज़रूर इस रेमेडी को ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care, thanks for watching.